आज हम लोग परिचर्चा करेंगे सिविल सेवा की परीक्षा में हिंदी साहित्य विषय पर, यानी हिंदी साहित्य विषय रख करके जो लोग परीक्षा दे रहे हैं उन्हें हिंदी साहित्य के प्रश्न पत्र की समझ होनी चाहिए। एक तो आप जानते हैं कि हिंदी साहित्य में अंग्रेजी माध्यम के लोग भी इस वैकल्पिक विषय का चयन करते हैं। जैसे उदाहरण के लिए कहा जाए तो अपने यहाँ के एक विद्यार्थी थे पवन अग्रवाल, जिन्होंने तैंतालीसवीं रैंक लाया। आईआईटी मुंबई के स्टूडेंट थे। आईआईटी का छात्र होते हुए, अंग्रेजी माध्यम का छात्र होते हुए भी उन्होंने हिंदी साहित्य का चयन किया वैकल्पिक विषय के रूप में और तैंतालीसवीं रैंक प्राप्त किया। जो लोग हिंदी के हैं, जैसे गंगा सिंह, वो हिंदी के ही विद्यार्थी थे, हिंदी साहित्य रख करके आईएएस वो बने और आप जानते हैं कि गंगा सिंह का अंक कितना था, 315 अंक था। इस तरह से हिंदी साहित्य में जो 500 अंक का पाठ्यक्रम है उसमें 60% से अधिक अंक प्राप्त करना बहुत बड़ी चुनौती नहीं है। यानी आप हिंदी साहित्य रखते हैं तो इसका अर्थ यह है कि आप 300 अंक से लेकर के, यानी कुल अंक कितना है, 500 अंक का है, पाठ्यक्रम कितने अंक का है, 500 अंक का है, तो इस 500 अंक के पाठ्यक्रम में आप न्यूनतम 300 अंक प्राप्त कर सकते हैं। 280 अंक, 290 अंक, ये तो आपका अधिकार ही बनता है, इससे कम तो आना भी नहीं चाहिए। यानी कम से कम 300 अंक, 60% अंक आपको प्राप्त करना है। यानी सफल होने की एक अनिवार्य शर्त हो जाती है कि हिंदी साहित्य में कम समय में, और ये कितने दिनों में प्राप्त कर सकते हैं, 3 महीने यदि आपने ईमानदारी से पढ़ाई की है और सही तरीके से पढ़ाई की है, तब 300 प्लस अंक आप प्राप्त कर सकते हैं। आज हम लोग इस ऑनलाइन प्रोग्राम में हम लोग समझेंगे प्रथम प्रश्न पत्र जो हिंदी साहित्य का है उसमें किस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं तथा किस तरह के प्रबंधन की आवश्यकता है। आप जानते हैं कि हिंदी साहित्य का जो अंक है वो 500 अंक का है और जो एक प्रश्न पत्र है यानी प्रथम प्रश्न पत्र ये 250 अंक का है, 250 अंक। यदि आपने सिविल सेवा की परीक्षाओं को और उसके प्रश्न पत्र को ध्यान में रखा होगा तो कुल प्रश्न कितने बनते हैं? आप जानते हैं कि प्रथम प्रश्न पत्र या द्वितीय प्रश्न पत्र में कुल प्रश्नों की संख्या 19 होती है। हम लोग इसका विभाजन देखेंगे। सबसे पहले ये जानिए कि फर्स्ट पेपर यानी प्रथम पत्र में पाठ्यक्रम क्या है हिंदी साहित्य में। तो पाठ्यक्रम है प्रथम पत्र का खंड क, और खंड ख दो भागों में ये बटा होता है। खंड क और खंड ख दो भागों में बटा होता है। और आप जानते हैं और जानना भी चाहिए कि खंड क में भाषा विज्ञान होता है और खंड ख में साहित्य का इतिहास होता है। भाषा विज्ञान खंड क में और साहित्य का इतिहास खंड ख में। साहित्य में और हिस्ट्री ऑफ जो लिटरेचर है उसमें दो पार्ट होता है। साहित्य का इतिहास दो भागों में बटा होता है, एक कविता का इतिहास और दूसरा गद्य का इतिहास। कविता और गद्य दोनों की हिस्ट्री आपको जाननी है। ये खंड ख में है साहित्य का इतिहास। कविता का इतिहास का मतलब है कि 700 ईस्वी से लेकर के 2020 तक, अभी तक, यानी आप सामान्य अर्थों में कहेंगे कि आदिकाल से लेकर के समकालीन कविता तक ये आपका पाठ्यक्रम बना हुआ है। आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल, इस तरह से साहित्य का इतिहास जो बटा हुआ है कहाँ तक, समकालीन कविता तक। तो ये है कविता का इतिहास। दूसरा है गद्य का इतिहास। और गद्य के इतिहास में आप जानते हैं कि कथा साहित्य के दो भाग होते हैं, उपन्यास और कहानी। तो उपन्यास का डेवलपमेंट भी पढ़ना है और कहानी का भी डेवलपमेंट पढ़ना है। यानी उपन्यास का विकास, ये 19वीं सदी की परिघटना है। उपन्यास परीक्षा गुरु पहला उपन्यास है लाला श्रीनिवास दास का, और ये रचित है 1882 में, अठारह में। तो यहाँ से उपन्यास की यात्रा को, आज तक की यात्रा को देखना है, डेवलपमेंट। उसी तरह से कहानी, यानी कहानी का जो विकास है सरस्वती पत्रिका के बाद के प्रकाशन से शुरू होता है, वहाँ ठीक उसी तरह से नाटक का डेवलपमेंट, और नाटक के प्रारंभकर्ता भारतेंदु हरिश्चंद्र है और इनका पहला नाटक है 1868 में विद्या सुंदर। तो अठारह सौ अड़सठ से लेकर के आज 2020 तक जो नाटक की विकास यात्रा है, रंगमंच की विकास यात्रा है, और ठीक उसी तरह से निबंधों का विकास, आलोचना का उद्भव और विकास, हिंदी आलोचना का उद्भव और विकास और कुछ आलोचक, और गद्य की अन्य विधाएं। गद्य की अन्य विधाओं में संस्मरण है, यात्रा वृत्तांत है, रेखा चित्र है, इन सब का डेवलपमेंट भी जानना है। यानी आपका पाठ्यक्रम क्या है प्रथम पत्र का? खंड क में भाषा विज्ञान और खंड ख में कविता का इतिहास और गद्य का इतिहास। तो ये पाठ्यक्रम है। अब देखिए जो प्रश्न पूछे जाते हैं, हम लोग आज इस वीडियो में चर्चा कर रहे हैं कि प्रश्न पत्र कैसे पूछे जाते हैं और आपकी तैयारी किस तरह से सुचारू रूप से प्रबंधित होनी चाहिए। तो देखिए, प्रथम पत्र में भाषा विज्ञान में चार प्रश्न होते हैं।
कुल प्रश्न कितने लिखने हैं? आपको पाँच लिखने हैं। एक प्रश्न पचास अंक का होता है, पाँच प्रश्न लिखने हैं, यानी ढाई सौ अंक के लिए आप पाँच क्वेश्चन लिखते हैं, पाँच प्रश्न लिखते हैं। तो इन प्रश्नों का जरा विभाजन देखिए। पहला प्रश्न है, ये दस अंक का एक प्रश्न होगा और ये पाँच होंगे। और ये किसका प्रश्न होता है? टिप्पणी का प्रश्न होता है। यानी भाषा विज्ञान में जो चार प्रश्न, खंड क में जो चार प्रश्न पूछे जाते हैं, उसमें पहला प्रश्न अनिवार्य होता है। ये अनिवार्य, इसको आप छोड़ नहीं सकते। और ये जो प्रथम प्रश्न है, उसमें दस अंक के पाँच सब टॉपिक होते हैं, यानी पाँच टिप्पणी होती है और एक टिप्पणी कितने अंक की होती है? दस अंक की। यानी इसमें पाँच टिप्पणी लिखेंगे, ये पचास अंक का होगा और ये पहला प्रश्न अनिवार्य होता है। इसके बाद जो दूसरा, तीसरा और चौथा तीन प्रश्न और भाषा विज्ञान से होंगे और जो दूसरा प्रश्न होगा उसमें तीन प्रकार के प्रश्न होंगे, यानी क, ख, ग करके, क, ख, ग करके एक प्रश्न बीस अंक का होगा, दूसरा प्रश्न पंद्रह अंक का होगा और तीसरा प्रश्न पंद्रह अंक का होगा। यानी ये विभाजित होता है, हर प्रश्न सब टॉपिक में विभाजित होता है। तो जो दूसरा प्रश्न है उसके तीन भाग होंगे, क, ख, ग। फिर तीसरा प्रश्न होगा उसके भी तीन भाग होंगे, क, ख, ग, जिसमें बीस अंक, पंद्रह अंक और पंद्रह अंक के प्रश्न होंगे। चौथा प्रश्न होगा बीस अंक, पंद्रह अंक और पंद्रह अंक, यानी हर प्रश्न विभाजित होता है तीन खंडों में। और जो पहला प्रश्न है वो विभाजित होगा पांच, यानी इसमें कोई विकल्प नहीं है, पांचों लिखना है। दस अंक के पांच टिप्पणी, पचास अंक। यहाँ पर भी आप ऐसा नहीं कर सकते कि इसका एक लिख लिया, इसका एक लिख लिया और इसका एक लिख लिया, ऐसा नहीं कर सकते। यानी आपको इसी ग्रुप में ये तीनों लिखना है, क ख ग, इसी इस ग्रुप में ये तीनों लिखना है या इस ग्रुप में आपको तीनों लिखना है। ये तीनों मिल करके एक प्रश्न होते हैं, बीस अंक, पंद्रह अंक, पंद्रह अंक। अब जरा खंड ख में देखें, खंड ख में भी चार प्रश्न होंगे और चार प्रश्न कहाँ से होंगे? कविता का इतिहास और गद्य का इतिहास सामूहिक रूप से इनमें से होंगे। और पांचवां प्रश्न यहाँ भी अनिवार्य है, अनिवार्य है, यानी इसको आप छोड़ नहीं सकते। ये जो पांचवां प्रश्न है उसमें भी टिप्पणी पूछी जाती है और प्रत्येक टिप्पणी दस अंक की होती है, यानी दस अंक की पांच टिप्पणी, यानी कुल पचास अंक। तो पहला जो पहला प्रश्न है खंड क का और खंड ख का जो पांचवा प्रश्न है, ये अनिवार्य है। यानी दो प्रश्न अनिवार्य हो गए, जिसमें से दस अंक की पांच पांच टिप्पणियां हैं। इसके बाद अब जब दो प्रश्न आपने लिख लिए तो आपको कुल कितने लिखने हैं? तीन और प्रश्न लिखने हैं, यानी कुल पांच प्रश्न लिखने हैं, जिसमें से दो तो अनिवार्य था, अब बच गया तीन प्रश्न। तीन प्रश्नों को आपके पास विकल्प है, आप चयन कर सकते हैं। या तो इस ग्रुप में खंड ख में तीन में से दो लिख सकते हैं, तो यहाँ पर तीन में से एक आप लिखेंगे, तो दो और एक तीन हो गया। या दूसरा विकल्प ये है कि यहाँ पर दो प्रश्न किए जाएं और यहाँ पर एक प्रश्न किए जाएं। यहाँ पर एक प्रश्न का मतलब ये कदापि नहीं है कि इसका आप बीस अंक का एक प्रश्न कर लें, इसका पंद्रह कर लें, इसका पंद्रह, ऐसा नहीं कर सकते। आप छः, सात और आठ में से किसी एक का चयन करके उस कंप्लीट यानी कंप्लीट ये प्रश्न का उत्तर लिखना है। तो आप देखिए कि आपको ज़्यादा अंक, अगर अच्छे अंक लाना है तो मेरा जो अपना अनुभव है, आपको भाषा विज्ञान से तीन प्रश्न करने हैं। पहला तो अनिवार्य है ही, दो और यहाँ से आप कर सकते हैं, तो दो और एक तीन प्रश्न, यानी कम से कम डेढ़ सौ अंक आप कहाँ से करते हैं? भाषा विज्ञान से। यानी भाषा विज्ञान से आप डेढ़ सौ अंक का उत्तर लिखते हैं। यहाँ से पांचवा तो अनिवार्य था ही पचास अंक, और इन तीनों में से आप एक प्रश्न करेंगे यानी पचास अंक, यानी साहित्य का इतिहास से आप सौ अंकों का प्रश्न उत्तर लिखेंगे और खंड क में भाषा विज्ञान से आप लिखेंगे तीन प्रश्न यानी डेढ़ सौ अंक। तो इस तरह से ये प्रश्न का डिवीजन हुआ। अब आप देखिए कि कुल प्रश्न कितने हो गए। कुल प्रश्न हो गए उन्नीस, पांच खंड क की टिप्पणी, पांच खंड ख की टिप्पणी दस, और यहां से आप दो प्रश्न करेंगे तो छह प्रश्न ये, और यहां से एक करेंगे तो तीन प्रश्न, यानी कुल प्रश्नों की संख्या कितनी हो गई? उन्नीस प्रश्न, नाइनटीन। नाइनटीन प्रश्न को तीन घंटे आपको मिलते हैं और तीन घंटे में आपको कितना लिखना है? कुल तीन हजार से अधिक शब्द लिखना है। आपने प्रश्न पत्र देखा होगा, प्रश्न पत्र के साथ उसी में कॉपी भी रहती है, यानी स्पेस दिया हुआ होता है, जगह दिया हुआ होता है, उसी निश्चित स्पेस में आपको उत्तर लिखना होता है। मान लिया कि जैसे ये दूसरा प्रश्न है तो प्रश्न लिखा हुआ है, उसके नीचे स्पेस दिया हुआ है, तो जो जगह दिया हुआ है उसी पर आपको लिखना है और उसी में यानी आपको लेखन अभ्यास पहले से करने की आवश्यकता है। तो अभी तक हम लोगों ने समझा कि 19 प्रश्न में 19 प्रश्न आपके दो भागों में विभाजित होते हैं, भाषा विज्ञान और साहित्य का इतिहास। भाषा विज्ञान से आपको करना चाहिए तीन प्रश्न, जिसमें पहला प्रश्न अनिवार्य है, खंड ख से यानी साहित्य के इतिहास से, यानी कविता और गद्य दोनों को मिला करके जो डेवलपमेंट है उसमें पांचवा तो अनिवार्य है, और इन तीनों में से कोई एक प्रश्न करना चाहिए।
अब देखते हैं हम लोग कि जो 19 प्रश्न है वो कैसे विभाजित है। तो 19 प्रश्नों का जो विभाजन है, आप जानते हैं कि 10 अंक का जो सवाल है, 10 अंक का जो प्रश्न है वो कुल 10 होंगे, यानी खंड क का पहला और खंड ख का पांचवा। तो ये जो 10 प्रश्न होंगे, 10 अंक के प्रश्न को कितने शब्दों में लिखें और कितना समय लगाएँ? तो 10 अंक का जो प्रश्न है उसको 150 शब्दों में, लगभग 150 शब्दों में आपको लिखना चाहिए और इसमें 7 से 8 मिनट का समय लगना चाहिए। समय का प्रबंधन अति आवश्यक है। अगर समय प्रबंधित नहीं कर पाएंगे तब हो सकता है कि आपके प्रश्न छूट जाएं और फिर आपके अंक कम होंगे। यानी आप कह सकते हैं कि 10 अंक के प्रश्न जो 10 हैं वो एक प्रश्न कितने में लिखने हैं, लगभग 150 शब्दों में लिखना है। अगर ये नहीं लिखेंगे, समय कितना लगना चाहिए, 7 से 8 मिनट लगना चाहिए। 10 अंक का एक प्रश्न और समय 7 से 8 मिनट आपके पास है लगभग। यदि इस समय का प्रबंधन नहीं करते तब आपके प्रश्न छूट सकते हैं। 20 अंक के जो प्रश्न हैं वो 3 प्रश्न लिखने हैं आपके, और ये 250 शब्द, 20 अंक का जो क्वेश्चन है वो कितने में लिखना है, 250 शब्दों में लिखना है। और इसके पास समय कितना है, 14 से 15 मिनट। आपके पास घड़ी है, आप समय को निश्चित रूप से प्रबंधित करें। इसके लिए पहले से लेखन अभ्यास जरूरी है कि 15 मिनट के अंदर हम 20 अंक के प्रश्न को लिख लें, 7 से 8 मिनट के अंदर हम 10 अंक के प्रश्न को लिख लें। और जो 15 अंक का सवाल है ये 6 प्रश्न रहते हैं 15 अंक का, यानी 90 अंक का, और ये 10 से 11 मिनट आपको लगना चाहिए। 15 अंक का प्रश्न 200 शब्दों में लिखना है और इसके लिए समय कितना लगना चाहिए, 10 से 11। यानी आप पूरी तरह से समझ गए होंगे कि 10 अंक का प्रश्न हम 150 शब्दों में लिखते हैं, 7 से 8 मिनट में लिखते हैं। 20 अंक का प्रश्न हम 250 शब्दों में लिखते हैं, 14 से 15 मिनट में लिखते हैं। 15 अंक का प्रश्न हम 200 शब्दों में लिखते हैं और 10 से 11 मिनट में लिखते हैं। तो ये तो हुई शब्द सीमा। कुल 19 प्रश्न, 3 घंटे का समय और 3000 से अधिक शब्द। और ठीक उसी तरह से 10 अंक के 10 प्रश्न, 20 अंक के 3 प्रश्न और 15 अंक के 6 प्रश्न। तो ये कुल प्रश्नों का विभाजन होता है, अंकों का विभाजन होता है। अब आपके सामने एक प्रश्न उठता है कि क्या हम उत्तर लिखते हुए चार्ट और ग्राफ का प्रयोग करें या न करें, यानी अच्छे अंक लाने के लिए क्या चार्ट और ग्राफ की आवश्यकता है? तो मेरा कहना है और मेरा मानना है, मेरा अनुभव ही यही है कि जो आईआईटी के बच्चे जो साइंस ग्रेजुएट होते हैं, वो आखिर अच्छे अंक कैसे लाते हैं? तो निश्चित रूप से का जो कंसेप्ट होता है वो सही होता है, प्रबंधित होता है और वो उत्तर में चार्ट और ग्राफ से भी व्यक्त करते हैं। यानी लेखन का तरीका साइंटिफिक होना चाहिए, वैज्ञानिक होना चाहिए, यानी आप जो लिखते हैं परीक्षक तक वो ट्रांसफ़र होना चाहिए, संप्रेषित होना चाहिए। और इसमें, इस संप्रेषण में चार्ट और ग्राफ आपके लिए क्या होगा, सहायक होगा। इससे शब्द प्रबंधन भी होता है, यानी कम शब्दों में आप अधिक बात कर सकते हैं, लिख सकते हैं और परीक्षक तक अपनी बात बेहतर तरीके से पहुंचा भी सकते हैं। एक और प्रश्न होता है कि भाई हम पुस्तक कौन सी पढ़ें, आखिर इसकी तैयारी के लिए, हिंदी साहित्य की तैयारी के लिए, और हम प्रथम पत्र की बात कह रहे हैं कि प्रथम पत्र में जो भाषा विज्ञान है और कविता का इतिहास और गद्य का इतिहास है, इसके लिए पुस्तक कौन सी है? तो मेरे विचार से जो इग्नो की जो बुकलेट्स हैं, इग्नो की जो किताबें हैं, इग्नो की जो पाठ्य सामग्री है, चाहे वो ग्रेजुएशन की हो या पोस्ट ग्रेजुएशन की हो, आप दोनों में से कोई एक ले लें। बेहतर हो कि आप पोस्ट ग्रेजुएशन की ले लें और फिर आप अपना पाठ्यक्रम देखें, यानी भाषा विज्ञान में जो दस टॉपिक हैं वो देखें, साहित्य के इतिहास को देखें, गद्य के इतिहास को देखें, यानी सिविल सेवा में जो पढ़ना है उन पाठ्यक्रम को इग्नो में देखने की कोशिश करें। और इग्नो में और भी कई एक्स्ट्रा होंगे या कुछ कम होंगे, ये हो सकता है, तो उसको आप छोड़ दें। यानी आपका ध्यान कहाँ होना चाहिए, इग्नो के उस बुकलेट पर और उस पाठ्यक्रम पर जिससे यूपीएससी का पाठ्यक्रम कुछ मिलता जुलता है, यानी आपकी पाठ्य सामग्री के लिए एक संतुलित सामग्री है, वो है इग्नो की पुस्तक, इग्नो की पाठ्य सामग्री। एक और होता है, प्रश्न उठता है कि आखिर samvad IAS आपके लिए क्या कर सकता है। अभी हम लोगों ने जो ऑनलाइन प्रोग्राम शुरू किया है, आप जानते हैं कि samvad IAS में हम लोगों ने करीब करीब डेढ़ सौ से ऊपर, डेढ़ सौ प्लस यानी 150 प्लस वीडियोस यूपीएससी के लिए हम लोगों ने बनाए हैं। samvad IAS के जो 150 प्लस वीडियोस हैं वो क्लास में रिकॉर्ड किए गए हैं और इसलिए क्लास की जो गति होती है उसी गति में आपको दिए जाते हैं। ये सारे वीडियोस को आप घर बैठे कई बार सुन सकते हैं, अनलिमिटेड व्यू है, आप एक वर्ष तक इसको सुन सकते हैं। एक वर्ष की अवधि होती है, यदि आवश्यकता हुई तो इस अवधि को बढ़ाया भी जा सकता है, यानी इसको दो वर्ष किया जा सकता है। हर वीडियो को तभी सुनना है जब कॉपी और कलम आपके पास हो, यानी आप उसको नोट कीजिए। जैसे मान लिया कि आपसे बताया गया कि अपभ्रंश भाषा विज्ञान में कि अपभ्रंश, अवहट्ट और पुरानी हिंदी की व्याकरणिक विशेषता, ये पहला टॉपिक होगा, तो उसमें व्याकरणिक विशेषता बताई गई है और फिर लिखवाई भी गई। तो जब लिखवाया जाए तो उसको आप भी अपने ऑडियो को सुनते हुए, वीडियो को देखते हुए आप अपनी कॉपी में लिख सकते हैं उसी स्पीड में। लिखने से क्या होगा कि आपका अपना नोट्स तैयार हो जाएगा, यानी 150 से ऊपर जो वीडियोस हैं इससे आप अपना घर पर नोट्स बना सकते हैं और फिर उस नोट्स का आप रिवीजन कर सकते हैं। जब आप स्वयं लिख लेते हैं तो आपका अपना हो जाता है और आप समझ में वृद्धि होती है। इसमें ग्राफ और चार्ट का प्रयोग किया गया है। इसके अलावा हम आपको नोट्स देते हैं पाठ्य सामग्री के रूप में। तो इस तरह से हम लोगों ने टॉपिक वाइज अद्यतन जो पाठ्य सामग्री है उसमें संतुलित पाठ्य सामग्री है, यानी आप वीडियो और पाठ्य सामग्री के साथ अपनी संपूर्ण तैयारी कर सकते हैं। और ये तैयारी कितने दिनों में संभव है? तीन महीने में संभव है। यानी फर्स्ट पेपर और सेकंड पेपर दोनों मिला करके ये तीन महीने में आपकी तैयारी हो सकती है। आप एक गंभीर विद्यार्थी हैं और आपके लिए समय कीमती है, तो समय का प्रबंधन, विषय का प्रबंधन तथा अपनी जानकारी और लेखन का प्रबंधन, ये सब मिला करके, ये सब संयुक्त रूप से आपको सफलता की तरफ अग्रसर कर सकता है। तो इस तरह से हम प्रश्न पत्र फर्स्ट में जो उन्नीस प्रश्न है और उन्नीस प्रश्नों का विभाजन किस तरह से है, अलग-अलग आप जान चुके हैं कि दस अंक के दस प्रश्न होते हैं, बीस अंक के तीन प्रश्न होते हैं और पंद्रह अंक के छः प्रश्न होते हैं। तीन घंटे में तीन हजार से अधिक शब्द लिखने होते हैं। और यहाँ पर एक बार मैं फिर से बता दूं कि पहला और पांचवा प्रश्न अनिवार्य होता है। दूसरा, तीसरा, चौथा जो भाषा विज्ञान का है, इसमें आप दो प्रश्न करेंगे अच्छे अंक के लिए, और इसमें कविता का जो इतिहास है और गद्य का इतिहास, यानी खंड ख में तीन प्रश्नों में आप यहाँ से एक प्रश्न करेंगे। इसी तरह से हिंदी साहित्य का जो द्वितीय पेपर है, जिसमें बारह कवि पढ़ने हैं, चार उपन्यास पढ़ना है, तीन नाटक पढ़ना है, दो कहानी संग्रह पढ़ना है, दो निबंध संग्रह पढ़ना है। यानी द्वितीय पत्र में क्या पूछे गए हैं, यानी प्रश्न की प्रवृत्ति क्या होती है और प्रश्न उत्तर का प्रबंधन कैसा होता है, इस पर चर्चा हम लोग बाद में करेंगे।